बार अनुमंडल में सराब के खिलाप बड़ी कारवाई की गई A.S.P. अरविंद प्रताप सिंगे निर्देश पर बार और बक्तियारपुर में चापे मारी की गई कई सराब के भच्टी को बारताना में नस्ट किया गया वहीं बक्तियारपुर में चार सू लीटे देशी सराप के साथ दस लोगों को भी गिरफतार किया गया A.S.P. ने बताया कि सराप के खिलाफ लगातार कारवाई जाड़ी रहेगी देखिए पिछले काफी समय से शराप के विरुद अभियान पूरे अनमंदल इस्तर पर और बक्तियारपुर थाना इस्तर पर थाना दिख मुकईशी हैं इनके लित्रुक्त में चलाया जा रहा था लगभग इस महीने के प्रारम से कुल मिलाकर 11 FIR हो चुकी है टोटल 39 लोग 49 लोगों ये रफ्तारी हो चुकी है शराप भी काफी मात्रा में पकड़ी गई है आज भी 400 लीटर के आसपास हम लोगों ने कौन निर्मित अर्द निर्मित शराप मैटेरियल मीठा ये सब जब्त किया है पुल मिलाकर 9 पुरुष और 2 महिलाओं को शराप बनाने के लिए के अपराद में पकड़ा गया है हमके घरों से शराप बरा मत की गई है आज की जो कारवाई है ये समकाले नभियान ये इस डाइब पुरे अनुमंडल के अलग-अलग थानों में एक साथ चलाई जा एक साथ रेट की गई है इस रेट में इनके साथ अत्मलगोला के पुलिस बल भी था और सालिंपुर थाना जक्ष भी शान भी था तो ये जो कारवाई है निदंतर चल रही है लेकिन आज से लेकर अगले दो दिनों तक हम लोगोंने जो एस ड्राइब रखा है उसका मूल उ तो इन चीडियों का दुरुप्यों चुनाव की दृष्टी से निर्वाचन के कारियों में भी ना हो पाए ये हम लोगों की प्राथ में प्राइब करना है